Good morning friends, welcome to GS with Brajesh. आज हम लोग इतिहास के लगभग बहुत महत्वपूर्ण 50 प्रश्न को करेंगे और सभी क्वेश्चन एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव wise question है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को आगे शेयर जरूर करिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज सभी जानता है, दयाराम साहनी ने किया 1921 ईस्वी में। Option A Dayaram Sahni. Next, वह शासक जिसने सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया कौन था? सच्चे जो जैन धर्म अपनाया था शासक चंद्रगुप्त मौर्य, उसने अपने शरीर को त्याग किया था उपवास के द्वारा, इसलिए ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में किसके मध्य लड़ा गया था? तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय, या फिर इसे पृथ्वीराज चौहान भी कहा जाएगा, पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था और इसमें पराजय हुआ था, मोहम्मद गौरी का पराजय हो गया था और पृथ्वीराज तृतीय का विजय हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया कौन? Murshid Quli Khan. Option A Murshid Quli Khan ने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया। नेक्स्ट, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? विधवा पुनर्विवाह कानून अठारह सौ छप्पन ईस्वी में बना। ऑप्शन बी। नेक्स्ट, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति अठारह सौ अंठावन ईस्वी के बाद अपनाई। ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी इसका प्रणेता थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इतिहास से। यही सब प्रश्न अभी के हाल फिलहाल के ऑनलाइन जिस तरह से स्टैटिक टाइप का जीके पूछे जा रहा है, इसलिए सभी वीडियो को ध्यानपूर्वक आप लोग देखते जाइए। चलिए क्वेश्चन नंबर सात करते हैं कि इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला था? इंग्लैंड में जो गृह युद्ध स्टार्ट हुआ था वो सात वर्ष तक चला था। Option B. Next question, Arya Bharat में कहाँ से आए थे? आर्य जो भारत में आए थे वो मध्य एशिया से आए थे, मध्य को ही केंद्रीय कहा जाता है, केंद्रीय एशिया से। Option C. Next question, question number nine, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? रामायण और महाभारत की रचना आर्य अवधि में हुआ था। Option D. Next question, question number दस, गुप्त समाज की स्थापना किसने की? चंद्रगुप्त। गुप्त समाज की स्थापना चंद्रगुप्त ने किया। नेक्स्ट, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई? पानीपत की दूसरी लड़ाई जो हुआ था वो बेगम खान और हेमू के बीच हुआ था। बेगम खान और हेमू के बीच। नेक्स्ट, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गौरी अफगानिस्तान का शासक था। Option A. Next question, question number तेरह, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? बाजीराव पेशवा। बाजीराव पेशवा की मस्तानी प्रेयसी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो खिलजी। खिलजी का शासक ने जीता था बिहार को सर्वप्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? मुगल काल में सबसे पहले सूरत में अपना कारखाना अंग्रेजों ने स्थापित किया। Option D. नेक्स्ट, पहली सहायक संधि कौन सी थी? निजाम। पहली सहायक संधि निजामों के साथ हुआ था। नेक्स्ट, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? कर्नाटक संगीत का पितामह पुरंदर दास को कहा जाता है। ऑप्शन सी। नेक्स्ट, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के नेतृत्व में। नेक्स्ट, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? शाहजहां को प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से। नेक्स्ट, सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? सिख समुदाय के अंतिम गुरु गुरु Gobind Singh. Option C. Next, Kuchipudi कहाँ का आरंभ हुआ? कुचिपुड़ी जो नृत्य हुआ कहाँ आरंभ हुआ था? आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन बी। नेक्स्ट, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? चित्रकला की जो गांधार शैली हुआ था महायान संप्रदाय के। महायान संप्रदाय, बौद्ध का दो संप्रदाय, एक महायान और दूसरा हीनयान। तो महायान संप्रदाय के द्वारा चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात हुआ था। क्वेश्चन नंबर तेईस, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? वास्तुकार हो जाएगा ताजमहल के डिजाइन का उस्ताद ईसा। उस्ताद ईसा। नेक्स्ट, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? कल्कि को। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? पंचमहल। पंचमहल का निर्माण अकबर ने फतेहपुर सीकरी में करवाया था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय, option A. Next question, Swami Dayanand Saraswati ने किस समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया? अकबर। इबादत खाना बनाया अकबर। नेक्स्ट, भारत की प्रथम महिला शासक बनी थी रजिया बेगम या फिर Razia Sultan. Next question number तीस, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? मैसूर का। टीपू सुल्तान जो हो जाएगा मैसूर का शासक। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम जो था वो प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित कौन किया था? चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? गुरु गोविंद सिंह की। गुरु गोविंद सिंह की समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है। नेक्स्ट, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? सुल्तान महमूद। सुल्तान महमूद ने सोमनाथ मंदिर को नष्ट किया। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? सबसे पुराना स्मारक अजंता की गुफा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो पशुपति शिव की पूजा करते थे, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ किसकी है? तो बौद्ध धर्म की है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। पानीपत का अगर पहला लड़ाई की बात करेगा तो सन सत्रह सौ कितना में हुआ था? कमेंट करिएगा आप लोग। पानीपत की अगर पहला लड़ाई कोई पूछेगा तो सत्रह सौ सत्तावन हो जाएगा, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन और तृतीय सत्रह सौ इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? मुगल साम्राज्य की जो भारत में नींव पड़ी वो किस, तो पानीपत की प्रथम लड़ाई में, पानीपत की प्रथम लड़ाई के बाद मुगल साम्राज्य की नींव भारत में पड़ी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई? 1526 ईस्वी में। मुगल वंश की स्थापना भारत में 1526 ईस्वी में बाबर ने किया, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध हुआ।
चलिए, प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था और पानीपत का पहला लड़ाई आप लोग कमेंट करिएगा, हम लोग हमने पीछे गलत बता दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग करते हैं कि बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ। बक्सर का युद्ध सन सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ, लेकिन यहाँ सत्रह सौ तिरसठ है, ये भी सही माना जाएगा। नेक्स्ट, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? Shahjahan, option C. Next, Shivaji के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? शिवाजी के प्रशासन में पेशवा मुख्यमंत्री के पद पर जो रहता था उसे पेशवा कहा जाता था। नेक्स्ट, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन जो कलर फिल्म था झांसी की रानी थी, option D. Next question number छियालीस, वियना सम्मेलन कब हुआ? 1815 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर करते हैं। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश को यूरोप का मरीच कहा जाता है? तुर्की को। बहुत पुराना क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? जर्मनी का एकीकरण सन अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर उनचास, एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? सत्रह सौ सात ईस्वी में एक्ट ऑफ यूनियन पारित हुआ। ऑप्शन सी हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर। नेक्स्ट और आज का लास्ट प्रश्न, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? बोल्शेविक क्रांति 1917 ईस्वी में रूस में स्टार्ट हुआ था। इस तरह से हम लोगों ने फटाफट 50 प्रश्न कर लिए हैं, बहुत जल्द ही कर लिए हैं हम लोगों ने। इस तरह से अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।